नमस्कार दोस्तों, आज हम सूजी चोकलेट केक बनाएंगे, जिसके लिए मैंने एक कप सूजी ले लिए है, सूजी थोड़ा मोटी है, इसलिए हम पहले इसको पीस लेंगे सूजी मैंने पीस ली है, अब इसमें आधा कप चीनी, आधा कप ही दही, और आधा कप ही दूड़ डालेंगे हम चुथाई कप कोको पाउडर, यह ले लिया है मैंने, कोको पाउडर, और चुथाई कप ही देल डाल देंगे इन सब को हम फिर से ब्लेंड करेंगे, सभी चीजों को मैंने मिक्स कर लिया है, अब हम इसे किसी बर्तन में निकाल देंगे मिकालने के बाद इसे आदा गंटा हम डग कर छोट देंगे ताकि सूजी अच्छी तरह फूल जाए इधर हमने बर्तन तयार कर लिया है, तेल लगा लिया है, चारों तरफ नीचे मैंने बाटर पेपर लगा दिया है मटर पेपर ना हो, तो थोड़ा तेल लगा कर और मैदा डस्ट कर लें, उससे भी काम चल जाएगा सूजी हमारी फूल चुकी है, इसे आदा घंटा हो गया है, थोड़ी हाट भी हो गया है, इसलिए हम इसमें दो तीन चम्मच के करी दूट डाल देंगे, जिससे ये थोड़ा पतली हो जाए मैक्स कर लेंगे इसे हम, अगर जरूरत हो तो थोड़ा दूधोग डालिए बहुत पतला भी नहीं करना हमने इसे, और बहुत गाड़ा भी नहीं रहना चाहिए, अब हमारी ये सही कंसिस्टेंसी बन चुकी है, ऐसी होनी चाहिए, अच्छी तरह मैक्स कर लेंगे हम अब इसमें एक चम्मच बेकिंग पॉडर डालेंगे और चौथाई चम्मच बेकिंग सोड़ा डातेंगे, इन्हें कट और फोल्ड मेथड से हम, मैक्स कर लेंगे बहुत ज़्यादा भी हमने नहीं फेटना है, बस मिक्स हो जाए, इतनी देर ही हमने इसको चलाना है अब हम केक टिन में बैटर को पलट लेंगे उदर मैंने गैस पर बरतन चड़ा दिया है, जिसमें हमने यह पकाना है दस मिनट पहले उसे हीट अप करना बहुत जरूरी है कड़ाई हमारी दस मिनट से गरम हो चुकी है और इसमें जाली भी मैंने रख दी है अब हम इसमें केक टिन को रख कर ऊपर से कोई प्लेट या थाली जो इसमें सेट हो जाए उसको लगा देए कम से कम आधे घंटे से पहले हम इसको खोल कर चेक नहीं करेंगे 40 मिनट हो चुके हैं केक को पकते वे अब हम चेक करेंगे देखिए केक हमारा पक चुका है बिलकुल तयार है अब ठंडा होने के बाद हम इसे बाहर निकालेंगे यह देखिए केक ने किनारी छोड़ दी है फिर भी हम एक बार चुरी से इसको टिन से अलब कर लेंगे और साथ साथी से पलट लेंगे प्रटर पीपर निकाल लेंगे हम दीरे दीरे सीधा कर लेंगे हम केक को यह देखिए कितना स्पंजी केक बना है बिलकुल हमारा चॉकलेट स्प्रेट डाल कर अब अब इसे फैला लेंगे इस पर हम शोगर बॉल्स डाल कर इसकी गार्नेशन करें तो तयार है हमारा चॉकलेट स्पंज केक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार झाल